दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आजकल मैं जो भी वीडियो बना रहा हूँ, जो भी मेरे वीडियो का टॉपिक होता है, पहले मैं देखता हूँ कि कमेंट बॉक्स में आप लोग क्या कमेंट कर रहे हैं। अगर मुझे लगता है कि यह कमेंट पर, यह क्वेश्चन पर वीडियो बनाना चाहिए तो मैं उसी को सिलेक्ट करके वीडियो बना रहा हूँ। तो मेरे एक सब्सक्राइबर का सवाल था कि मैंने दाखिल खारिज के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया था और मैंने जो ऑनलाइन अप्लाई किया उसमें मौजा नंबर मैंने गलत मेंशन कर दिया, जिसकी वजह से जो मेरा दाखिल खारिज का जो आवेदन था वह रिजेक्ट हो गया। और अब जो कर्मचारी है, जो ज़मीन का कर्मचारी है, वह बोल रहा है कि अब फिर दोबारा दाखिल खारिज के लिए ऑनलाइन अप्लाई नहीं होगा। अब इस पर कुछ भी नहीं हो सकता है, क्योंकि आपने एक बार गलती कर दिया, आपने मौजा नंबर गलत मेंशन कर दिया, जिस वजह से आपका आवेदन रिजेक्ट हो गया। अब एक बार रिजेक्ट होने के बाद दोबारा आवेदन नहीं होगा। तो यहाँ पर सवाल उठता है कि क्या ऐसा होता है क्या? कई बार यह भी होता है कि आप सही डाटा भी मेंशन करते हैं और दाखिल खारिज के लिए ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, इसके बावजूद भी कई बार आपके आवेदन को रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो इसका मतलब यह नहीं है कि अगर एक बार आपका आवेदन रिजेक्ट हो जाता है तो आप दोबारा अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर सीधा सा मेरा जवाब है कि दाखिल खारिज का आवेदन जिस भी वजह से रिजेक्ट हो, चाहे आपने गलत डाटा मेंशन किया हो या फिर कोई भी वजह हो, आप जितना बार चाहें उतना बार दाखिल खारिज के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आपका कर्मचारी बोलता है कि अब रिजेक्ट हो गया, अब कुछ नहीं होगा, तो यह सरासर गलत है। ऐसा कहीं भी मेंशन नहीं है। आप यहाँ पर आरटीआई लगा कर भी उनसे जवाब मांग सकते हैं कि आप ऐसा कैसे बोल रहे हैं। लेकिन अगर मान लेते हैं आपने अप्लाई किया, रिजेक्ट हो गया, आप ऑफिस में गए, आप संबंधित कार्यालय में गए और आप कर्मचारी का वहाँ पर जो भी स्टाफ है कहना है उसका कि अब कुछ नहीं होगा, तो आप यहाँ पर पहले घबराए नहीं, आप समझदारी से काम लें। आप यहाँ पर सीओ के पास, सीओ के पास भी आवेदन दे सकते हैं। आप लिखित में उनसे प्रार्थना कर सकते हैं, शिकायत कर सकते हैं। अगर वहाँ से भी बात नहीं बनती है तो आप सीधे डीसीएलआर कोर्ट में, जो डीसीएलआर कोर्ट होता है वह केवल ज़मीन से संबंधित ही विवादों को सुनता है, आप वहाँ पर भी अपील में जा सकते हैं। अगर आपको वहाँ के लिए जाने में कन्फ्यूज़न होता है, डर लगता है, तो आप किसी वकील की मदद ले सकते हैं और आप वकील के माध्यम से भी वहाँ जा सकते हैं। जो भी ड्राफ्टिंग करना होगा, जो भी लिखना होगा, आपका वकील अपने ढंग से मेंशन कर देगा। तो अगर आपने ऑनलाइन दाखिल खारिज के लिए अप्लाई किया और रिजेक्ट हो गया और दोबारा कर्मचारी नहीं कर रहा है, आपने सीओ से भी शिकायत किया, आप डीसीएलआर कोर्ट भी गए, लेकिन दोस्तों 99% केसेज में जब मामला डीसीएलआर कोर्ट में जाता है तो वहीं पर मामले का निपटारा कर दिया जाता है। लेकिन अगर वहाँ से भी आप संतुष्ट नहीं हैं तो आप घबराएं नहीं, आप अपने वकील से बात करें और सारा पेपर को इकट्ठा करके आप सीधे कोर्ट में भी केस फाइल कर सकते हैं। और कोर्ट में तो थोड़ा समय लगता ही है क्योंकि केस बहुत सारा है, थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा पेशेंस रखते हैं तो आप यकीन मानिए कोर्ट यहाँ पर सीधे ऑर्डर देगा। फिर जब कोर्ट ऑर्डर देता है तो जो भी संबंधित अधिकारी होते हैं उन्हें न चाहते हुए भी दाखिल खारिज करना होगा। दोस्तों, अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है और आपका कोई नहीं सुन रहा है और आप चाहते हैं कि हमसे बात करें, हमसे राय मशवरा करें या फिर सीधे कोर्ट के शरण में ही जाना चाहते हैं, तो आप हमसे पहले अपॉइंटमेंट लें, पहले हमसे बात करें, क्या मैटर है, मैं पूरे मैटर को अच्छे से समझूंगा। लेकिन मैं एक बात पहले ही क्लियर कर दूं कि अगर आप हमसे फ़ोन से बात करते हैं, एडवाइस लेते हैं, तो यह मेरी पेड सर्विस है। आप हमसे यहाँ पर कैसे कांटेक्ट करेंगे? आप पहले हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करेंगे और फॉलो करने के बाद आप हमें वहीं मैसेज करेंगे। मेरा इंस्टाग्राम पर वही यूज़र नेम है Pritesh one five eight four. तो दोस्तों, अगर आपके मन में और भी कोई सवाल है, आप किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।